तो लोग डूबते हैं, लोग डूबते हैं तो समंदर को दोष देते हैं। मंजिल न मिले, मंजिल न मिले तो मुकद्दर को दोष देते हैं। खुद तो संभल कर चल नहीं सकते, खुद तो संभल कर चल नहीं सकते, और जब ठेस लगती है, और जब ठेस लगती है तो पत्थर को दोष देते हैं। जब ठेस लगती है तो पत्थर को दोष देते हैं। दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके एडमिशन की ऑनलाइन प्रक्रिया चल रही है डीएलएड सत्र 2021 और 23 के लिए। ठीक, आपको पता है, आपको यह भी पता है कि हमारी जो लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन की वह 15 सितंबर रखी गई है। क्या 15 सितंबर रखी गई है आपके ऑनलाइन प्रक्रिया के जो अंतिम तिथि है। ठीक, आपके मन में यह डाउट बना हुआ है कि अभी जिन बच्चों का रिजल्ट नहीं आया है, अच्छा एक चीज और आप जानिए, आपकी जो बीएड की काउंसलिंग है वह 17 सितंबर से रखी गई है। कब से? 17 सितंबर से, आपको पता है ये भी। जब इन दोनों की डेट रखी गई है 15 सितंबर और 17 सितंबर, तो आपके सामने एक विडंबना उत्पन्न होती है, वह आती है विश्वविद्यालय रिजल्ट की। ठीक, विश्वविद्यालय रिजल्ट की सबसे बड़ी विडंबनाएं आपके सामने आती हैं। तो इसी पर आज हम आपसे बात करने वाले हैं। आपके सामने तीन क्वेश्चंस लिखे गए हैं। क्या डेट आगे और बढ़ेगी? दूसरा क्वेश्चन है काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, और तीसरा हमारा है विश्वविद्यालय रिजल्ट अपडेट। आज हम इसी पे आपसे चर्चा करने वाले हैं। एक बात आपसे कहेंगे, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है वीडियो को लाइक जरूर किया करें। आपके एक लाइक से हमारा इतना मोटिवेशन बढ़ता है कि हम आपके लिए अनवरत मेहनत करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। ठीक, और हाँ, वीडियो को शेयर किया करें, जिससे अगर आप वीडियो को शेयर करेंगे तो जाहिर सी बात है हमें भी खुशी उत्पन्न होगी कि बच्चे हमें लाइक कर रहे हैं। ठीक, और हाँ, अपने कमेंट को कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाला करें। अगर आपको कहीं भी कोई भी तकलीफ होती है, कोई भी दिक्कत होती है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि सिर्फ डीएलएड संबंधी, अगर आप बीएड करना चाहते हैं, आप शिक्षा के क्षेत्र से किसी भी चीज़ की जानकारी के लिए आप कमेंट किया करें, जहां तक संभव हो सकेगा। अगर हमारी जानकारी में जहां तक रहेगा मैं आपको बताने की 100% कोशिश करूंगा। एक बात और, आपका ये जो चैनल आर्यन इंस्टीट्यूट हमेशा आपके साथ है और हमेशा आपके साथ कदम दर कदम मिलाकर चलेंगे। ठीक, ये मेरा वादा है। चलिए अब बात करते हैं क्या डेट आगे बढ़ेगी। एक, एक चीज़ और, आपका भी यह धर्म बनता है, अगर हम आपके साथ कदम दर कदम मिलाकर चल रहे हैं तो आपका भी यह फर्ज है कि आप वीडियो को शेयर करें और अपने परिवार की संख्या को बढ़ाने की कोशिश करें। मीन्स तात्पर्य हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक, चलिए अब हम बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। क्या डेट आगे और बढ़ेगी?
आपके सामने यह उत्पन्न है विडंबनाएं। अगर आपका रिजल्ट नहीं आता है तो आपकी इच्छा होगी कि सर डेट और आगे बढ़ जाए। तो भैया मेरे, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इसकी पुष्टि हम और मेरा चैनल नहीं करता है कि डेट आगे बढ़ेगी। ठीक, मैं कभी यह पुष्टि नहीं करूंगा कि आपकी डेट आगे बढ़ेगी। क्यों नहीं करूंगा कि इसके जो करता धरता है आपको पता है, डेट आगे बढ़ाने की जो भी करेंगे वह आपकी पीएनपी करती है। कौन? पीएनपी मीन्स परीक्षा नियामक प्राधिकारी करते हैं। ठीक, डेट आगे बढ़ाने का जिम्मा उन्हीं का होता है। कुछ भी करेंगे, जितनी भी प्रक्रिया डीएलएड संबंधित होगी, सारी प्रक्रिया को परीक्षा नियामक प्राधिकारी महोदय करते हैं, जो वहां के सचिव बैठे रहते हैं। ठीक, अच्छा, डेट आगे बढ़ने से आपका फायदा यही होगा कि आप ऑनलाइन प्रक्रिया में भाग लेंगे। आपका रिजल्ट अगर नहीं आता है, बट अभी रिजल्ट पर हम अपडेट आपको देते हैं। कल हम गए थे अवध यूनिवर्सिटी, वहां पर कुछ कर्मचारियों द्वारा हमें आश्वासन मिला है, और क्या आश्वासन मिला है अभी आगे हम इसकी चर्चा करते हैं, बट पहले सीरियल वाइज हम चलने का प्रयास करेंगे। देखिए, डेट, आ, डेट आगे बढ़ने से तात्पर्य हमारा आपसे ये है कि अब, अब तो डेट आगे बढ़ने की कोई चांस नजर नहीं आती है। ठीक, नजर क्यों नहीं आती है आप कहेंगे, आप कह रहे हैं कि सर आप पुष्टि भी नहीं कर रहे हैं और कह रहे हैं डेट आगे नहीं बढ़ेगी। ठीक, मैं भैया इसलिए कह रहा हूं कि डेट आपकी आगे नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि अगर आपकी डेट अनवरत बढ़ती रही तो क्या आपका सत्र जो 21 और 23 वाला चलने वाला है, क्या सत्र आपका समाप्त होगा सही टाइम पर? बिल्कुल नहीं होगा। ठीक, इसलिए डेट आगे बढ़ने की कोई चांसेस नहीं है, डेट आगे बढ़ने के कोई चांसेस नहीं है, बट अभी डिपेंड इन महोदय पर करता है कि ये क्या करेंगे, आने वाला वक्त तय करेगा 15 सितंबर को। ठीक, चलिए, लेकिन ये मान के चलिएगा कि 99% ये उम्मीद लगाई जा रही है कि डेट अब आगे कोई संशोधन डेट में नहीं किया जाएगा। चलिए, अब बात आती है काउंसलिंग कब से चालू होगी। भैया मेरे, आप काउंसलिंग के बारे में आप बहुत हमसे जानना चाह रहे थे। काउंसलिंग के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी जो लास्ट डेट रखी गई है 15 सितंबर, ठीक, आपकी डेट जो रखी गई है 15 सितंबर रखी गई है, आपको पता है अगर आपकी ऑनलाइन प्रक्रिया 15 सितंबर को खत्म होती है, ठीक, आपकी ऑनलाइन की प्रक्रिया 15 सितंबर को अगर खत्म होती है तो जाहिर सी बात है ये मान के चलिएगा कि 20 से 20 से लेकर 25 के बीच में आपकी ऑनलाइन काउंसलिंग जो है प्रारंभ हो जाएगी। ऑनलाइन काउंसलिंग से तात्पर्य हमारा यह है कि काउंसलिंग के बारे में हमने आपको बहुत अच्छी तरह से समझाया है, बट एक मिनट उस पर देंगे काउंसलिंग क्या होती है। देखिए, काउंसलिंग सबसे पहले, काउंसलिंग से पहले आपकी रैंक जारी होगी, आपकी रैंक जारी होगी। रैंक में आपको दिया जाएगा कि सर आप इतने रैंक से इतने रैंक तक इस डेट में करवाएंगे और इनका अलॉटमेंट लेटर इस डेट में निकलेगा।
जो है, तो इसी तरह से पहले रैंक निकलेगी, रैंक के अकॉर्डिंग आपकी काउंसलिंग होगी। अच्छा, काउंसलिंग से तात्पर्य हमारा ये है कि काउंसलिंग में आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ, सिर्फ काउंसलिंग में करना क्या होता है कि आप रजिस्ट्रेशन वहां करेंगे, रजिस्ट्रेशन पहले होता है, रजिस्ट्रेशन के बाद जो है आपकी चॉइस फिलिंग आती है, चॉइस फिलिंग के बाद जो है आपका अलॉटमेंट लेटर निकलता है। अगर मान लीजिए सपोज that आपकी काउंसलिंग जो है एक से, एक से पचहत्तर हजार तक काउंसलिंग फर्स्ट राउंड में कराई जाती है, तो सिर्फ इस फर्स्ट राउंड में एक से पचहत्तर हजार के बीच में जिनकी रैंक है वही फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ठीक, और भी बच्चे करेंगे, बट जिसकी रैंक जिस हिसाब से रहेगी वह आगे आने वाला समय तय करेगा कि कितने जो है राउंड में काउंसलिंग कराई जाएगी, कितने राउंड में क्या होगा। यह अभी पीएनपी की तरफ से कोई भी गाइडलाइंस जारी नहीं हुई है, तो इसकी भी पुष्टि हम नहीं करेंगे कि एक से लेकर कितने तक फर्स्ट राउंड में करवाई जाएगी। बट पिछले साल जिस आधार पर हुआ था हम लोग उसी आधार को आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि पिछले साल एक से पचहत्तर हजार तक के बच्चों की काउंसलिंग फर्स्ट राउंड में हुई थी, उसके बाद पचहत्तर से दो लाख, उसके बाद दो लाख से तीन लाख, इसी तरह से आपकी काउंसलिंग चलती है और आपका अलॉटमेंट लेटर भी निकलता है। ठीक, चलिए इसे हम इरेज करते हैं। आपके सामने एक बात और आती है डॉक्यूमेंट वगैरह के। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर हमने इतना नंबर पाया है, क्या हमें ये डाइट मिल जाएगा? तो भैया एक चीज़ आप जानिएगा कि डाइट मिलने से तात्पर्य आपका इससे जो है जाहिर होता है, जैसे इस बार मेरिट आपकी थोड़ी सी हाई जाएगी, मेरिट आपकी बहुत हाईएस्ट जाएगी। हाईएस्ट हमारा बोलने का मतलब सिर्फ ये है कि अभी जिनका रिजल्ट आया है, जिन बच्चों का रिजल्ट आया है, मैं उन रिजल्ट को देख रहा हूं तो उनका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा जा रहा है, और अगर रिजल्ट आपका ज़्यादा जाएगा तो जाहिर सी बात है कि आपकी मेरिट भी हाई जाएगी। ठीक, एक चीज़ और, अच्छा इस पे हम एक बात बताना आपको भूल गए, अगर डेट आगे बढ़ेगी, जो है अगर डेट, क्या डेट आगे और बढ़ेगी, इस पे एक बात बताना भूल गए भैया, आप पंद्रह तारीख का, सॉरी कल का इंतजार करें, कल हम आपको दस से ग्यारह बजे के बीच में आपको वीडियो दे देंगे। अगर आपका विश्वविद्यालय का रिजल्ट नहीं जारी होता है तो आप किस कंडीशन में अपने फॉर्म को अप्लाई करेंगे, दस से ग्यारह, बारह भी बच सकता है, आप उसके बीच में मैं आपको एक वीडियो जरूर दूंगा कि आप अपने फॉर्म को कैसे फिल करें विदाउट नंबर के। ठीक, चलिए काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही थी, काउंसलिंग की, काउंसलिंग पे जो बात हमारी हो रही है, मैंने आपको काउंसलिंग के बारे में बहुत अच्छी तरह से समझाया। काउंसलिंग की प्रक्रिया के सारे कर्ता धर्ता पीएनपी महोदय हैं, अभी इनकी कोई गाइडलाइंस जारी नहीं हुई है जिस पे मैं आपको और भी बातें बता सकूं। रही बात डाइट कॉलेज की, तो हमने एक मेरिट पर आपकी वीडियो दिया है कि आपकी मेरिट कितनी जाएगी। बट एक चीज़ और आप जानिएगा, जो मेरिट पर हमने आपको वीडियो दिया है वह पिछले साल का था।
वह मेरिट जो है पिछले साल की थी। देखिए इस साल की मेरिट तो अभी आई नहीं है कि आपको कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा डायट के थ्रू, ठीक। तो हम लोग क्या करते हैं, पिछले सत्र के आधार पर तुलना करते हैं। ये उम्मीद लगाई जाती है कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 4 परसेंट जो है मेरिट आपकी हाई जाएगी, ठीक। बट आप ऐसा आपकी बार मत समझिएगा, जिस कंडीशन का रिजल्ट हम देख रहे हैं बच्चों का, अगर उसी हिसाब से रिजल्ट बनता रहा सभी यूनिवर्सिटियों का, तो जाहिर सी बात है कि आपकी मेरिट जो है जनरल की मैं अगर बात करूं तो कम से कम 240 245 मान के चलिएगा, ठीक, इतना आप समझ गए। अच्छा रही बात प्राइवेट की, तो प्राइवेट में भैया आपका अगर 210 भी बन रहा है, 200 भी बन रहा है, तब भी आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। बहुत सारे बच्चे हमसे कमेंट कर रहे थे कि सर अगर हम डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं तो क्या होगा। आपके डायरेक्ट एडमिशन की जो प्रक्रिया होगी, डायरेक्ट एडमिशन वाली प्रक्रिया पर मैं कल आपसे बात करूंगा। बट आज देखिए मैं चाहता हूं कि अपने टॉपिक से हटो ना, तो आज अभी मैं आपसे बात करने जा रहा हूं विश्वविद्यालय रिजल्ट पर क्या अपडेट निकल कर आ रही है, क्या उम्मीद लगाई जा रही है। कल मैं जब अवध यूनिवर्सिटी गया तो वहाँ के कुछ कर्मचारी ऐसे थे, देखिए अगर मैं आपके लिए दौड़ रहा हूँ भैया मेरे, तो आपका भी यह धर्म बनता है कि आप मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें। आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, ठीक। देखिए रिजल्ट पर क्या अपडेट निकल कर आई है, विश्वविद्यालय रिजल्ट विडंबना बहुत है आपके सामने। अगर रिजल्ट नहीं आया तो आपका भविष्य चौपट होगा, आप बीएड नहीं कर पाएंगे, आप बीटीसी नहीं कर पाएंगे, ठीक। बट अभी भी एक ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा, वो कल की डेट में आप कैसे क्या करेंगे डीएलएड के ऑनलाइन एडमिशन में जो फॉर्म नहीं फिल किए हैं, बट आप गलत फॉर्म मत फिल करिए आज की डेट में। कल मैं आपको सोल्यूशन दूंगा कि आप कैसे करें, ठीक। देखिए विश्वविद्यालय रिजल्ट अपडेट क्या है। कल मैं जब अवध यूनिवर्सिटी गया, देखिए यूनिवर्सिटी तो बहुत सारी है, हमसे बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, मैं ये सिर्फ अवध यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक, बट मैं अवध यूनिवर्सिटी गया था, मैं बात इसकी कर रहा हूँ। हमसे छत्रपति साहू जी महाराज, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, गोरखपुर यूनिवर्सिटी, बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं। मैं एक एक की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ एक यूनिवर्सिटी भैया मेरे गया था, बाकी के लिए मैं क्षमा चाहता हूं। अगर एक यूनिवर्सिटी अपना रिजल्ट जारी करती है तो जाहिर सी बात है सबको जारी करना पड़ेगा, ठीक ना। रही बात यूनिवर्सिटी गया था तो वहां बात क्या हुई, आपके सामने सोच रहे होंगे कि जल्दी बताएं सर, तो बिल्कुल मैं आपके सामने रख रहा हूं। देखिए बात वहां हमारी ये हुई किसी कर्मचारी से, मैंने पूछा कि सर आपको पता है कि जो डीएलएड और बीटीसी, जो डीएलएड जिसका पूरा नाम जो है बीटीसी था, और बीएड की काउंसलिंग पंद्रह और सत्रह, पंद्रह और पंद्रह और सत्रह तारीख से स्टार्ट है, ठीक। जो डीएलएड की ऑनलाइन प्रक्रिया है वह पंद्रह सितंबर को खत्म होगी, ठीक। और बीएड की काउंसलिंग प्रक्रिया जो चलेगी वह सत्रह सितंबर को शुरू होगी, ठीक ना। और आपने रिजल्ट अभी सर जारी नहीं किया। मैंने इसी तरह से उनसे पूछा, उन्होंने हमें यह आश्वासन दिया कि भैया एक चीज आप जानिएगा कि जो विश्वविद्यालय प्रशासन है वह अपने कार्य के लेकर प्रगति की ओर है। मीन्स हमने कहा सर मैं आपकी बात को समझा नहीं, उन्होंने कहा कि रिजल्ट के ऊपर जो है मैं आपको बताना चाहूँगा कि रिजल्ट आपका बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आज या कल की डेट में घोषित कर दिया जाएगा। देखिए रिजल्ट घोषित करने की रही बात ये, उन्होंने हमें तो आश्वासन दिया और मैं आपको आश्वासन दे रहा हूं। रही बात रिजल्ट के, अगर वो रिजल्ट घोषित नहीं करते हैं तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, ठीक, मैं कुछ नहीं कर सकता हूं। रिजल्ट घोषित करना कुलपति महोदय का कार्य है और वहां के बैठे विश्वविद्यालय के जितने भी कर्मचारी हैं उनका काम है, ठीक। रही बात जो है आपकी न्यूज़ देने की, तो न्यूज़ में आपको प्रोवाइड कर रहा हूं और रिजल्ट के बारे में आप तनिक भी चिंता ना करें, ये उम्मीद है उनसे। अगर वो हमें, मैं दो दिन गया वहां, अगर उन्होंने हमें ये आश्वासन लगातार दे रहे हैं कि मैं आपका रिजल्ट चौदह तारीख तक घोषित कर दूंगा, तो आप भी ये उम्मीद लगाइए कि चौदह तारीख तक आपका रिजल्ट घोषित हो जाएगा। आज भी आपका घोषित हो, हो सकता है और कल भी आपका घोषित किया जा सकता है, ठीक। और हाँ, अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर अगर रिजल्ट घोषित नहीं हुआ, तो इसीलिए मैं आपसे कहता हूं कि उन महोदय को आप जगाने का प्रयास करें, उन महोदय को आप जगाने का प्रयास करें जो यूनिवर्सिटी प्रशासन में सो रहे हैं, उनको आप जगाने का प्रयास बिल्कुल करें। हमारा मेन तात्पर्य ये है कि आप वीडियो को शेयर करें, हो सकता है उन महोदय के पास पहुंच जाए मेरा वीडियो, तो उन्हें यह पता चले कि जो बच्चे हैं वो खुद एक्टिव हैं, जो बच्चे हैं वो खुद एक्टिव हैं। इसलिए मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को शेयर जरूर करें, ठीक। और एक चीज, अगर आपका रिजल्ट नहीं आता है तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, इसके बारे में मैं चौदह तारीख को, मैं अभी चाहता तो अभी बता देता, बट हमें भी ये उम्मीद है उनसे महोदय से कि आपका रिजल्ट आ जाएगा, आप गलत मत फील करिए, बट मैं कल आपको सोल्यूशन दूंगा कि आप आपका रिजल्ट अगर घोषित नहीं होता है तो आप किस कंडीशन में फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ठीक ना। लेकिन फिर भी मैं भी उम्मीद लगाता हूं कि वो चौदह तारीख तक आपका रिजल्ट घोषित करेंगे। अच्छा, अगर इसमें आपको इसी वीडियो में नहीं, किसी भी वीडियो में अगर आपको कहीं भी तकलीफ होती है डीएलएड बीएड संबंधित किसी भी जानकारी के लिए, तो आप जो है मेरे कमेंट बॉक्स में जाइए और आप कमेंट करिएगा, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई नेक्स्ट अपने अगले वीडियो में देने की कोशिश करता हूं। और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। Thanks, धन्यवाद।